chapter 5 जो है Emerging modes of busniess. अब तक चार चैप्टर का वीडियो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का मैंने डाल दिया है, अगर आपने देखा नहीं तो जाके देखो। और आज फिफ्थ चैप्टर करेंगे, इसमें देखेंगे कि हमको क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या सीखने को मिलेगा। साथ ही में देखेंगे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। आप साथ-साथ में मार्क करते हुए चलिएगा। Important topic का सीरीज़ बनाने का यही मोटिव है और ओवरव्यू देने का कि आप पढ़ना जब स्टार्ट करें तो उन उन टॉपिक्स में ज़्यादा फोकस करें। पढ़ना तो आपको पूरा सिलेबस ही है डिटेल में, ठीक है। अब, अब देखते हैं इस चैप्टर में हमें पढ़ने को क्या मिलेगा। सबसे पहले मिलेगा ई बिजनेस का मीनिंग, जो कि आज के टाइम पे ज़्यादा चल रहा है, मीन्स इलेक्ट्रॉनिक मीन्स से बिजनेस। फिर पढ़ेंगे process of online buying and selling as a part of e business. उसके बाद डिफ्रेंशिएट बिटवीन देखेंगे e business and traditional business. उसके बाद देखेंगे क्या-क्या बेनिफिट होता है जब हम ट्रेडिशनल बिजनेस से इलेक्ट्रॉनिक मोड में ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे क्या-क्या रिक्वायरमेंट एक फर्म को, एक कंपनी को क्या-क्या रिक्वायरमेंट है उसको ई बिजनेस में अपना बिजनेस को लाने के लिए, ठीक है। उसके बाद देखेंगे क्या-क्या सिक्योरिटी कंसर्न्स होते हैं अगर आप एक बिजनेस ऑनलाइन करते हैं, यानी कि बहुत सारे सिक्योरिटी थ्रेट्स होते हैं, वायरसेस होते हैं, या फिर और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं जब हम ऑनलाइन, ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक मोड में बिजनेस करते हैं, तो क्या-क्या सिक्योरिटी के कंसर्न्स होते हैं वो भी हम लोग देखेंगे इस वीडियो में, ठीक है। साथ ही में हम लोग देखेंगे कि बिजनेस प्रोसेस को आउटसोर्सिंग करने का नीड क्या है, और लास्टली देखेंगे scope of business process outsourcing का अप्रिशिएशन, ठीक है। तो इतने सारे चीज़ हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे, तो ध्यान लगा के देखिएगा और साथ ही मार्क करते हुए चलिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ लो, नहीं पढ़ना है तो मत पढ़ो, ठीक है, आपका मन। इसके बाद देखें तो इसके बाद आता है ई बिजनेस। ई बिजनेस का मीनिंग। अब यहाँ पे ई बिजनेस का मीनिंग क्या होता है और e business versus e commerce, ये दो या तीन नंबर के क्वेश्चन में आपसे पूछ सकता है, पढ़ लेना, बस थोड़ा सा यहाँ तक है। इसमें आपको ब्रीफ में बताने का ये है मेरे पास कि ई बिजनेस एक ब्रॉडर टर्म है और ई commerce एक स्मॉलर टर्म है। ई commerce में सिर्फ आप अपने बिजनेस को कस्टमर से इंटरेक्ट करवाते हैं बाइंग एंड सेलिंग के लिए, लेकिन ई बिजनेस में बहुत सारे फंक्शंस आते हैं, ठीक है। तो आप ये यहाँ से यहाँ तक एक बार रीड मारोगे सफिशिएंट है, या फिर कहीं दो तीन नंबर के हिसाब से चार पाँच लाइन लिख लेना। इसके बाद देखिए तो स्कोप ऑफ ई बिजनेस, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है इन द सेंस एग्जाम में आता है। स्कोप ऑफ ई बिजनेस में आता क्या है, सबसे पहले दिया है बी टू बी commerce, इसमें बिजनेस टू बिजनेस commerce बोले तो एक बिजनेस दूसरे बिजनेस से कुछ कमोडिटी खरीद रहा है, बोले तो अगर होलसेलर है, सप्लायर है, तो सप्लायर होलसेलर से सामान खरीद रहा है, ठीक है, और फिर वो रिटेलर को दे रहा है, ठीक है। तो ये तीनों जो है इन बिजनेस का ट्रांजैक्शन हो रहा है, बिजनेस टू बिजनेस commerce हो रहा है। इसमें ये भी जो अपने पर्सनल कंजम्पशन के लिए यूज़ नहीं करने वाला है, यहाँ रिटेलर भी पर्सनल कंजम्पशन के लिए यूज़ नहीं करने वाला, तीनों के तीनों बिजनेस कर रहे हैं। तो ये हो गया बिजनेस टू बिजनेस commerce. उसके बाद आता है business to customer commerce, B to C, business to customer. Business to customer में क्या होता है, रिटेलर आप समझ लीजिए जो आप हैं और एक दुकान है, आप दुकान में सामान खरीदने के लिए जाते हैं, तो ये b2c commerce का मॉडल बोलते हैं इसको, ठीक है। इसमें बिजनेस टू डायरेक्ट कंज्यूमर होता है। हो सकता है कि कंज्यूम आप डायरेक्ट फैक्ट्री से भी कर रहे हो, ठीक है, कहीं पे भी बिजनेस और कंज्यूमर का डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है, वहाँ पे बी टू बी commerce लगता है। इसके बाद देखते हैं, इसमें बहुत चीज़ें पढ़ने को, ऐसा मत समझिए कि मैं आपको बस ब्रीफ में बता रहा हूँ क्योंकि ये ओवरव्यू देना है मुझे, आपको डिटेल में पढ़ना है तो पूरा रीड कर लीजिएगा एक बार ज़रूर से, ठीक है। अब intra b commerce क्या होता है? intra b commerce में क्या होता है कि एक ही बिजनेस में, एक बिजनेस है, इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट्स बने हुए हैं, ठीक है। अब एक डिपार्टमेंट में कुछ सामान बना, वो दूसरे डिपार्टमेंट को ट्रांसफ़र किया कुछ प्रॉफिट ऐड करके, फिर ये कुछ उसको अच्छा से बनाया, जो भी बनाना था उसको अपने प्रोडक्शंस में, उसके बाद ये दूसरे डिपार्टमेंट को ट्रांसफ़र किया, ये तीसरे डिपार्टमेंट, ये हो गया intra b commerce, मतलब बिजनेस के अंदर ही ट्रेडिंग चल रहा है, ठीक है। ये हो गया intra b commerce. थर्ड है कंज्यूमर टू कंज्यूमर, ये बोले तो कस्टमर टू कस्टमर, जहाँ पे आप बेस्ट, बेस्ट बोल नहीं सकते, अब फेमस ऐप का बात जानते हैं जो है आपका ओ एल एक्स, यहाँ पे आपको कस्टमर टू कस्टमर मिलता है, आपको सामान बेचना है दूसरे कस्टमर को, बस ये इंटरमीडिएरी का काम कर रहा है, एक आपको ऐप दे दिया है, आप यहाँ से सामान लीजिए, दूसरे से कांटेक्ट कीजिए और बेच दीजिए, ठीक है। ये to C to C commerce हो गया। इसमें चारों के चारों इंपॉर्टेंट है, ध्यान से याद कीजिएगा क्योंकि ये अभी नहीं आपके फ्यूचर में भी काम आने वाले हैं। इसके बाद आगे आते हैं, इसके बाद आगे आने के बाद आपको मिलता है benefit of e business. Benefit of e business इतना आसान है कि आप खुद से भी लिख सकते हैं, ठीक है, बहुत ईजी है। सबसे पहला वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला है ease of formation and lower investment of requirement. इसमें मतलब क्या है कि ई बिजनेस अगर करना है आपको तो आप ईजी फॉर्म कर सकते हैं और कम से कम पूंजी में कर सकते हैं, कम से कम कैपिटल इन्वेस्ट करके कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट की बात करें तो कन्वीनियंस, कन्वीनियंस है, ईजी है, कभी भी ऑपरेट कर सकते हैं, कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हैं अगर ऑनलाइन बिजनेस रहा आपका तो। थर्ड है स्पीड, अच्छा बात है, किसी को कस्टमर को कुछ ऑर्डर देना तुरंत दे सकता है। ग्लोबल रीच, रीच जो है वाइड हो जाता है, कहीं से भी कोई भी आदमी कहीं पे भी ऑर्डर दे सकता है अगर वो उसका बिजनेस ऑनलाइन चल रहा है तो, ठीक है। इसके बाद बात करें तो ये रहा मूवमेंट टुवर्ड्स पेपरलेस सोसाइटी, ये बहुत अच्छा है। पेपरलेस सोसाइटी की ओर हम लोग बढ़ जाएंगे अगर हम लोग ई बिज़नेस को सपोर्ट करते हैं तो, ठीक है। बहुत सारे बेनिफिट है, बहुत सारे लिमिटेशंस है। अब यहाँ पे एक टॉपिक दिया गया है, तो बेनिफिट्स आपको नॉर्मल है, आप खुद याद भी कर सकते हैं, कोई इतना दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे आता है e business versus traditional business. यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पे क्वेश्चन आता है कि ई बिजनेस और ट्रेडिशनल बिजनेस में डिफरेंस क्या है, ठीक है। डिफरेंस आपको ये इतना बड़ा जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसको कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे एक टेबल बना हुआ है, बस टेबल को देखना है आपको और एग्जाम में लिखना है। Basis of distinctions, traditional business, e business. Cost of setting up देखते हैं, ट्रेडिशनल बिजनेस में हाई है, ई बिजनेस में लो है, एकदम रैंडमली देख रहे हैं हम। Response time of meeting customer internal long इसमें होता है, इसमें तुरंत होता है, इंस्टेंट होता है, ठीक है। अगर इसमें बात किया जाए ऑपरेटिंग कॉस्ट का, तो इसमें हाई ऑपरेटिंग कॉस्ट रहता है क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहते हैं, इसमें लो रहते हैं, ठीक है, इसके मुकाबले लो रहता है। यहाँ पे देखा जाए नेचर लोकल रिक्वायरमेंट का, लोकेशन रिक्वायरमेंट का, तो इसमें एक लोकेशन का कोई ज़रूरत होता है, यहाँ पे आपको कोई लोकेशन का ज़रूरत नहीं होता है। तो इस हिसाब से आपको पढ़ना है, कोई हार्ड नहीं है, बहुत आसान है, बस छः पॉइंट याद करना है आपको, ज़्यादा नहीं, छः पॉइंट याद करना है, सिंपल, ठीक है। इसमें आपका ट्रेडिशनल ई बिजनेस एग्जाम में आता है, इंपॉर्टेंट है, आपको अभी बता दे रहा हूँ, मिस मत कर जाना। इसके बाद देखें तो आता है लिमिटेशंस। तो आपको मैं स्टार्टिंग डे से बता रहा हूँ कि लिमिटेशन हर किसी का इंपॉर्टेंट होता है। इसमें बोला है कि ई बिजनेस का लिमिटेशन क्या है, तो ब्रीफ में अगर देखा जाए तो ये भी आप सोच सकते हैं खुद से, ज़रूरी नहीं है कि यही पॉइंट लिखना है। इसमें आपको अपॉर्चुनिटी है, फ्री है, आप कोई भी पॉइंट लिख सकते हैं, लेकिन रिलेवेंट होना चाहिए। इसमें सबसे पहला पॉइंट आता है लो, लो पर्सनल टच, जिसमें आपका अगर ऑनलाइन कुछ ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपका अपना पर्सनल टच नहीं रहता, आपके पास सामान आ जाता है तभी आपका पर्सनल टच होता है इसमें, ठीक है। Order taking and giving order fulfilment speed, ठीक है, कभी कभी इसमें स्लो हो जाता है। नीड ऑफ टेक्नोलॉजी का ability and competence of party to e business, जो ई बिजनेस यूज़ कर रहे हैं उसका कम्पिटेंसी भी होना ज़रूरी है, उनको आना भी चाहिए, पढ़ना लिखना, नहीं तो नहीं हो पाएगा। Increase risk of and non traceability of parties, इसमें क्या है कि रिस्क हो सकता है कि आप मान लीजिए कुछ ऑर्डर किए आपके पास नहीं आया, आपके पड़ोसी के पास या फिर किसी के पास चला गया, तो इसमें प्रॉब्लम हो जाता है आदमी को ट्रेस करने में, ये सब का रिस्क होता है। हो सकता है वो सामान आपको डिलीवर ना हो किसी और को डिलीवर हो गया, ये सब प्रॉब्लम होते हैं लिमिटेशन ऑफ ई बिजनेस के, ठीक है। तो ये सारे लिमिटेशंस आपको याद करने हैं, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए लिमिटेशन ऑफ ई बिजनेस में। इसके बाद पीपल रेजिस्टेंस है, एथिकल फॉल आउट्स है, ये सारे इसमें ये इसमें ये टॉपिक में ये लिखा गया है कि लिमिटेशंस के बावजूद ई commerce का बहुत सारा वे है जो भी बन रहा है, यानी कि लिमिटेशंस को कम किया जा रहा है जितना से जितना हो सके, ताकि बिजनेस और अच्छा से ग्रो कर सके, ठीक है। ये पॉइंट आपको पढ़ना है तो पढ़ लेना, ऐसा सच में इंपॉर्टेंट नहीं बोलूँगा। इसके बाद देखें तो ये ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, इसमें लिखा है प्रोसेस ऑफ ऑनलाइन ट्रांजैक्शन जो आप लोग करते ही रहते हैं। सबसे पहले आपको रजिस्टर करना पड़ता है, उसका प्लेस ऑर्डर प्लेस करना पड़ता है, फिर पेमेंट करना पड़ता है। अब पेमेंट में आता है cash on delivery, cheque, cheque के बाद आता है net banking transfer, credit card and debit card. ये बेसिक चीज़ है, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, और डिजिटल कैश भी, ठीक है। ये तो आप आराम से लिख सकते हैं, इसमें तो इंपॉर्टेंट बोलने का ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। इसके बाद आते हैं यहाँ पे security and safety of e transactions, e business risk. यहाँ पे ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है कि रिस्क क्या है ई बिजनेस में, ठीक है। ट्रांजैक्शन रिस्क फर्स्ट, सेकंड है data storage and transmission risk, third है risk of threat and intellectual property and privacy, ठीक है। तो यहाँ पे तीन दिए गए हैं रिस्क, ठीक है। ये आपके important topic में आता है, रिस्क ऑफ ई बिजनेस, ये आपके important topic में आता है, इसको छोड़ के नहीं जाना है। ये सिक्योरिटी एंड सेफ्टी गलती से भी नहीं छोड़ के जाना है, क्योंकि ये पूछता है ट्रांजैक्शन रिस्क क्या है, ठीक है। फिर आपका डाटा स्टोरेज एंड ट्रांसमिशन में क्या रिस्क आते हैं, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद लास्टली आता है आपका आउटसोर्सिंग का कॉन्सेप्ट। आउटसोर्सिंग का कॉन्सेप्ट अगर हम ब्रीफ में बताएं तो आप बिजनेस का कुछ पार्ट, कुछ पार्ट ऑफ काम किसी पे स्पेशलाइज्ड इंसान को या फिर बिजनेस को दे रहे हैं करने के लिए, ठीक है। जैसे टेक्सटाइल इंडस्ट्री का बात करें, आपको कपड़ा बनवाना है तो एम्ब्रॉयडरी होता है उसमें, तो अगर आपके फर्म में कारीगर उतने अच्छे नहीं तो आप बाहर में आउटसोर्स कर सकते हैं किसी इंडिविजुअल को या फिर किसी और को। ये है आउटसोर्सिंग का कॉन्सेप्ट ब्रीफली, ये थर्ड पार्टी स्पेशलिस्ट को यहाँ पे लिखा हुआ है, दे सकते हैं आप, ठीक है। इसके बाद बात करें कि आउटसोर्सिंग बिजनेस में क्या-क्या होता है, किस तरीके से होता है। आउटसोर्सिंग इन्वॉल्व्स कॉन्ट्रैक्टिंग आउट, सही बात है, आप बाहर को कॉन्ट्रैक्ट देते हैं किसी इंडिविजुअल थर्ड पार्टी को। Generally no non core business activities are outsource, सही बात है। जो कोर बिजनेस आपका है, जो आप जिसमें आपका बिजनेस जिस बेसिस पे रन करा उसको तो आप आउटसोर्स नहीं करेगा, तो आपको बिजनेस का फिर वैल्यू बचा क्या। आप non, non core business, business activities को ही आउटसोर्स करते हैं। थर्ड है प्रोसेस में भी outsource to the captive units और ए थर्ड पार्टी, ठीक है। इसके बाद आता है स्कोप ऑफ आउटसोर्सिंग। आउटसोर्सिंग का क्या स्कोप है, इसको आपको रीड करना तो कर लेना, ऐसा सच मैं कुछ नहीं बताने वाला इसमें, कुछ है नहीं बताने को।
इसके बाद आता है नीड फॉर आउटसोर्सिंग। आउटसोर्सिंग का ज़रूरत क्या है? तो आउटसोर्सिंग का ज़रूरत इसलिए कि आउटसोर्सिंग के कुछ फ़ायदे हैं, ठीक है। तो क्या-क्या फ़ायदे हैं वो सब हम लोग देखेंगे वन बाय वन। फर्स्ट है फोकस ऑफ अटेंशन। अगर हम किसी नॉन कोर बिजनेस को आउटसोर्स कर देते तो हम अपना कोर बिजनेस में फोकस कर सकते हैं मेनली। इसके बाद है क्वेस्ट, क्वेस्ट ऑफ एक्सीलेंस। इसमें क्या है कि आप अपने लेबर की कैपेबिलिटी के हिसाब से उसके हिसाब से काम बांट सकते हैं आप, ठीक है, अगर आप नॉन कोर बिजनेस को आउटसोर्स कर देते हैं तो, ठीक है। इसके बाद बात है कॉस्ट रिडक्शन। सही बात है, कोई, कोई काम अगर आपके बिजनेस में नहीं हो पा रहा है, अगर आप उसको आउटसोर्स कर देते हैं कम दाम में तो आपका कॉस्ट भी घट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट देखेंगे, फिर फोर्थ देखेंगे, फ्लिप ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट। आप मदद भी कर रहे हैं छोटे-छोटे एंटरप्रेन्योर को या फिर छोटे-छोटे इंडिविजुअल्स को कि ग्रो करने के लिए, एक तरह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है। ग्रोथ थ्रू अलायंस, ठीक है। ये टोटल पाँच पॉइंट थे जो आपको पढ़ने हैं, ठीक है। बेनिफिट्स आप लिख सकते हैं, ऐसे बेनिफिट में मैं ज़्यादा जोर नहीं देता, मैं जोर देता हूँ तो लिमिटेशंस में। ये रहा कंसर्न्स ओवर आउटसाइड आउटसोर्सिंग। यहाँ पे आता है कंसर्न्स की प्रॉब्लम क्या क्या है। सबसे पहले कॉन्फिडेंशियलिटी का प्रॉब्लम है, बोले तो आपका सीक्रेट इन्फॉर्मेशन कहीं लीक ना हो जाए, कॉन्फिडेंशियल रहना चाहिए, ठीक है, इसका प्रॉब्लम हो जाता है। इसके बाद रहता है स्वेट शॉपिंग। इसके बाद आता है एथिकल कंसर्न। बहुत सारे एथिकल मॉरल चीज़ भी होते हैं जो हमारे को इफ़ेक्ट करते हैं अगर हम बिजनेस को आउटसोर्स करते हैं तो, ठीक है। इसके बाद आता है resentment in the home countries, resentment in the home, home countries. तो ये चार, टोटल चार आपके कंसर्न्स थे ओवर आउटसोर्सिंग, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया में आते हैं, आप इसे पढ़ लेना, भूलना मत। आउटसोर्सिंग भी इंपॉर्टेंट है, मतलब, ठीक है, कंसर्न्स और एक यहाँ पे स्कोप ऑफ आउटसोर्सिंग रीड कर लेना, सच सच कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। और एक यहाँ पे आउटसोर्सिंग कॉन्सेप्ट में आउटसोर्सिंग में क्या-क्या चीज़ होते हैं, ये कंसर्न्स, आउटसोर्सिंग का मीनिंग, आउटसोर्सिंग में क्या-क्या होते हैं, क्या-क्या करते हैं, ये सारे चीज़, ठीक है। यहाँ तीन पॉइंट है, वहाँ चार पॉइंट थे और एक आउटसोर्सिंग का मीनिंग। ये टोटल चीज़ आपको आउटसोर्सिंग में पढ़ना है, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना, मतलब पढ़ना तो पूरा ही है लेकिन इससे ज़्यादा चीज़ में फोकस ना भी करो तो काम चल जाएगा। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching your need.